हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। आज है हमारा day two React Native with TypeScript का। आज के दिन हम सीखने वाले हैं कि react native typescript के साथ हम कैसे navigation बना सकते हैं, मतलब स्टैक नेविगेटर हम कैसे बना सकते हैं और क्या फ़र्क है हमारा पुराना वाला स्टैक नेविगेटर एंड नए वाले स्टैक नेविगेटर बीच में। ठीक है, तो फिर देखने वाले हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, बाकी पुराना एक वीडियो है उसे भी देख लेना, क्योंकि उसके अंदर मैंने बताया है कि कैसे हम क्लास कंपोनेंट में फंक्शनल कंपोनेंट बनाते हैं typescript के अंदर। तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मुझे क्या करना होगा कि हमें navigation के जितने भी पैकेजेस हैं, स्टैक नेविगेटर के जो भी हमें यूज़ करने हैं वो हमें इंस्टॉल करने होंगे। तो हमें जाना होगा क्रोम पे। क्रोम पे जाके हमें यहाँ पे सर्च करना है रिएक्ट navigation, navigation ओके। यहाँ जाके हमें अभी इसमें कोई भी चीज़ स्पेशल नहीं करनी है, सिंपल सा हमें यहाँ पे नॉर्मल पैकेजेस इंस्टॉल करने हैं। ओके, तो ये मैंने इंस्टॉल कर लिया। उसके बाद हमें दो पैकेजेस ये चाहिए, इन दोनों को भी यहाँ पे पेस्ट कर दो। Then हमें लेफ्ट में जाना होगा नेविगेटर्स पे और हमें स्टैक नेविगेटर के लिए जो भी पैकेज चाहिए वो इंस्टॉल करने हैं, जैसे हमारा ये stack and I think gesture handler. इतना इंस्टॉल करने के बाद अपने ऐप को कर लेना है रन। ऐप को रन होने में लगेगा थोड़ा सा टाइम, तो मैं क्या कर देता हूँ तब तक के लिए वीडियो को कर देता हूँ पॉज। जैसे ही रन हो जाता है then continue करते हैं। तो हमारा ऐप हो गया रन। अब चलते हैं अपने कोड की तरफ। यहाँ जाके मैंने एक ऑलरेडी फाइल बना रखी है, इसका नाम मैंने रखा हुआ है app navigator dot T S X. अभी ये नॉर्मल कंपोनेंट है, हम इसको कन्वर्ट करेंगे अपने स्टैक नेविगेटर में। उससे पहले हमें क्या करना होगा, जो जो स्क्रीन्स हमें नेविगेटर के अंदर ऐड करनी है तो दो तीन स्क्रीन्स हम बना लेते हैं डेमो के लिए। ओके, तो मैं एक स्क्रीन बनाता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे एक स्क्रीन बनाता हूँ जिसको मैं देता हूँ home, okay, home H capital dot T S X, home dot T S X ये बना ले रहे हैं। Then इसके अंदर अभी हम नॉर्मल, अभी मैं इसको फंक्शनल कंपोनेंट चेंज कर रहा हूँ क्योंकि अभी इसमें हमें जैसे जैसे हमें प्रॉप्स की जरूरत पड़ेगी, लास्ट वीडियो में मैंने बताया कि कैसे हम प्रॉप्स को निकालते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे हमें इंटरफेस बनाना होता है, तो अभी मैं पहले बना लेता हूँ। ओके, तो एक हो गया हमारा home dot T S X, दूसरी हम बना रहे हैं जिसको हम बोलेंगे settings dot T S X. Okay, बस दो ही बना रहे हैं, हमें सिर्फ समझना है कि कैसे हम बनाते हैं। तो इसको भी हमने यहाँ पे सेव कर लिया। दोनों स्क्रीन को सेव करने के बाद हम जाते हैं यहाँ पे, और यहाँ जाने के बाद पहले हम जो नेविगेटर जिस तरीके से हम बनाते हैं typescript के साथ उसे हम देखते हैं। ओके, तो typescript के साथ जब भी हम नेविगेटर बनाते हैं तो सबसे पहले हमें स्टैक के अंदर जो भी आप पैरामीटर्स भेजने वाले हो, तो जितनी भी स्क्रीन्स आप पास करोगे उनके लिए हमें अलग से एक टाइप कास्ट मतलब टाइप करना बनाना पड़ता है उनके लिए, ठीक है। उनके लिए एक अलग से इंटरफेस बनाना पड़ता है हमें। तो अलग से इंटरफेस बनाना पड़ता है, तो उसके लिए क्या करोगे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप लिख सकते हो एक्सपोर्ट की नीड होगी। वैसे अगर एक्सपोर्ट की नीड नहीं होगी तो बिना उसके भी हम इंपोर्ट कर सकते हैं, बट फिलहाल हमने एक्सपोर्ट लिख दिया यहाँ पे। देन टाइप, ठीक है, इंटरफेस यूज़ करते थे या टाइप, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इसका नाम मैं लो मैंने रख लिया है root stack param list, okay, root root stack params list. अब ये कौन से परम्स हैं? जब भी हम एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे जाते हैं तो हमें परम्स भेजते हैं हम नेविगेशन के जरिए, ये वही है। हमें पहले बताना होगा कि क्या क्या परम्स आप भेजोगे इस स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे जाने के लिए, ठीक है। तो वो यहाँ पे हमें डिफाइन करना होगा, तो यहाँ पे हमें उनके टाइप देने होते हैं, ओके। एक तो मैंने होम ली है और इस होम में मुझे मान लो अभी के लिए कुछ नहीं भेजना है, ओके, कुछ नहीं भेजना, तो इसके लिए हम अनडिफाइंड लिख सकते हैं, ओके। देन दूसरी स्क्रीन हमारी सेटिंग्स है, तो सेटिंग्स और इसमें भी मुझे कुछ नहीं भेजना है तो हम अनडिफाइंड कर सकते हैं। अदरवाइज हम इसके अंदर पूरा ऑब्जेक्ट बना सकते हैं परम्स का, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा कि कैसे भेजेंगे। अब ये हमारा एक रूट स्टैक परम लिस्ट बन गया है। इसका हम यूज करेंगे कहाँ पे, इसका यूज हम करेंगे जब भी हम क्रिएट कर रहे होंगे नेविगेटर को, उस टाइम पे हमें इसका यूज़ करना है। तो कैसे यूज़ करेंगे ये देखते हैं अब, ओके। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें लिखना है const stack equals create stack create stack navigator, okay. और इसके बाद क्या लगा देना यहाँ पे, root root stack param list, okay. ये जैसे हम वहाँ पे टाइप ले रहे थे ना, वही टाइप है ये एक्चुअल में, है ना। उसी तरीके से बस हम किस तरीके का रूट स्टैक परम लिस्ट, जब हम नेविगेटर ले रहे हैं ना तो ये वाले परम्स एक्चुअल में इस टाइप से होने चाहिए, है ना। ये कि अगर होम में कुछ भेजेंगे तो यहाँ पे हम वैल्यू डिफाइन कर देंगे, नहीं भेजेंगे तो हमें यहाँ पे अनडिफाइंड देना पड़ेगा, रेस्ट्रिक्ट करना ही पड़ेगा, ओके। तो ये तो हमारा क्रिएट स्टैक नेविगेटर इस तरीके से आएगा और इस स्टैक का यूज हम यहाँ करेंगे, ठीक है। दूसरी चीज, बाकी चीज कॉमन है अभी क्या कि नेविगेशन कंटेनर जैसे हम उसमें लगाते थे जावास्क्रिप्ट में, सेम तरीके से हम यहाँ पे यूज करते हैं navigation container and stack dot navigator.
सेम तरीके से, कोई भी इसमें फ़र्क नहीं है फ़िलहाल। अब फ़र्क दूसरी चीज़ में कहाँ रहेगा, स्क्रीन्स को डिफाइन करने के लिए हमें थोड़ा सा फ़र्क रहेगा। तो उस चीज़ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आपको ये एक्सपोर्ट हमने क्यों किया इसका रीजन मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। इसको यहाँ पे भी से, फिलहाल सेव कर लो। सेव करने के बाद आपने जितनी भी स्क्रीन्स बनाई इन सब के इंटरफेस को थोड़ा सा डिफाइन कर लेते हैं। इंटरफेस, ओके, इसका नाम रख लो home screen props, home screen props, okay. और इसके बाद ये ले लिया। यहाँ पे हमने क्या करा, नेविगेशन नाम का एक प्रॉप बनाया, नेविगेशन, जिसमें हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप नेविगेटर में देखो, यहाँ पे आप ये रूट स्टैक परम लिस्ट को आपने क्या किया, एक्सपोर्ट किया है ना, इसका हमें यूज़ करना पड़ेगा और यूज़ करके ही हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक होता है हमारा स्टैक नेविगेशन प्रॉप, ठीक है, स्टैक नेविगेशन प्रॉप, इसके अंदर आपको यहाँ पे रूट स्टैक परम लिस्ट पास करनी पड़ेगी, साथ में आपका जो भी स्क्रीन का नाम था ये, ठीक है, ये आपको पास कर दिया। और यहाँ पे आप सेम चीज़ वही चीज़ यूज़ कर सकते हो कि जैसे आपने यहाँ नेविगेशन यूज़ कर लिया और नेविगेशन के बाद यहाँ पे आप home screen home screen props को आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से रिपीट कर देता हूँ कि आपने यहाँ पे नेविगेशन लिया, यहाँ पे आपने स्टैक नेविगेशन प्रॉप को इंपोर्ट किया स्टैक नेविगेशन स्टैक से। ये वाली जो थी टाइप हमने यहाँ से इंपोर्ट करी, ठीक है, यहाँ पे एक्सपोर्ट कर दिया तो यहाँ से इंपोर्ट करा हमने उसको और यहाँ पे उस स्क्रीन का नाम दे दिया, ठीक है। सेम तरीके से हमें क्या करना होगा, सेटिंग्स में भी आपको इसी तरीके से चीज़ें करनी होगी, इंटरफेस, ओके, और setting screen, settings, screens, screen props, okay. उसके बाद यहाँ पे आप सेम चीज़ ले सकते हो नेविगेशन, और इसमें आप अपना जो भी सेम चीज़ स्टैक नेविगेशन जो हमने कॉल किया था वहाँ पे stack navigation prop, stack navigation prop इसे कॉल करेंगे, देन वहाँ से हमें मिल जाएगा क्या, रूट परम लिस्ट, और उसके बाद यहाँ पे सेटिंग्स और इसे क्लोज कर देंगे। और ये सेम चीज़ यहाँ पे आपको जो भी आपका प्रॉप है वो डाल देना और साथ में उसका टाइप डाल देना, टाइप क्या है, सेटिंग स्क्रीन प्रॉप्स, बस इतना हमें यूज़ करना होता है। और इसके बाद हम कहाँ जाएंगे, यहाँ जाएंगे और अपनी स्टैक डॉट स्क्रीन और यहाँ पे जाके आप नेम में डाल दोगे क्या, पहला होम, ओके, और कंपोनेंट में होम को कॉल कर लोगे, एक ये हो गया और दूसरा आपकी सेटिंग्स, सेटिंग्स और इसमें सेटिंग्स को आप कॉल कर लोगे। बस कॉल करने के बाद आप इसको सेव कर लोगे। कंपोनेंट सेटिंग्स, अच्छा यहाँ पे आ, हमने वो इंपोर्ट नहीं किया है, ये यहाँ पे आ गया है, इसको हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा। सेटिंग्स, हम्म, ये अच्छा ठीक है, इंपोर्ट सेटिंग्स सेटिंग्स, और इस सेटिंग्स को मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। मान लो मैं इसको सेटिंग कर दे रहा हूँ, ओके, नाम सेम हो गया, इस वजह से दिक्कत आ रही है। ओके, इसको मैं सेव कर देता हूँ। देखो हमारा यहाँ पे होम दिख रहा है। अब होम में यहाँ पे मैं होम पे हूँ और होम में जाके मैं क्या करता हूँ, एक बटन बना लेता हूँ अपना, ठीक है। यहाँ पे मान लो मैं लिख देता हूँ गो टू, कहाँ पे, गो टू सेटिंग्स, है ना, सेटिंग्स, गो टू सेटिंग्स। इस बटन को थोड़ा सा स्टाइल वगैरह दे देते हैं, padding ten, border with one and colour black. ये देखो, ठीक है। अब मैं इस पे क्लिक करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं इस पे क्लिक करता हूँ, ऑन प्रेस लगा देता हूँ, ऑन प्रेस, और ऑन प्रेस के बाद यहाँ पे मैं कॉल करूँगा नेविगेशन डॉट नेविगेट और इसमें मैं डाल दूँगा सेटिंग्स। ओके, देखता हूँ सेटिंग्स पे आ गए। बट अभी आप देखोगे अगर वहाँ पे सेटिंग्स में अगर आप यहाँ पे कंसोल करते हो तो अगर हमें कंसोल करना है तो कंसोल से पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे एक रूट लेना होगा, क्योंकि जो वैल्यू आती है वो तो रूट के अंदर आती है ना, नेविगेशन के अंदर थोड़ी ना आती है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, हुक यूज कर सकते हैं, यूज रूट। ओके, इस हुक का यूज करके हम डेटा निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमने रूट ले लिया। अब इस रूट को अगर हम कंसोल करते हैं, कंसोल डॉट लॉग, तो यहाँ पे हमें इस रूट के अंदर वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो वहाँ से आ रही हैं। तो देखो यहाँ पे पाथ, यहाँ पे आप देखोगे परम्स के अंदर क्या मिल रहा है, अनडिफाइंड, क्योंकि अभी तक हमने स्टार्टिंग में क्या दे रखा है यहाँ पे अनडिफाइंड है ना। अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, मान लो मैं चाहता हूँ कि सेटिंग्स के अंदर दो परम्स मिल जाएं, नेम और ईमेल, तो मैं यहाँ से क्या करूँगा, इस अनडिफाइंड को हटा के मैं यहाँ से नेम स्ट्रिंग्स है ना, नेम जो टाइप होगा वो क्या होगा उसके स्ट्रिंग, ठीक है, और ईमेल होगा वो भी मान लो स्ट्रिंग होगा। ये टाइप जब मैंने यहाँ दे दिए तो अब आप देखोगे कि यहाँ पे एरर आने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि अब जब हम नेविगेट कर रहे हैं तो हम पास तो कुछ कर ही नहीं रहे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ईमेल मैं मान लो मैंने Gaurav at the rate Gmail dot com ले लिया, ओके, और दूसरी चीज़ मुझे क्या लेना है, नेम, ओके नेम, तो नेम में मुझे मान लो मैंने गौरव ले लिया, एरर गया। अब मैं फिर से वापस जाऊंगा और वापस जाने के बाद फिर से यहाँ पे आऊँगा और अपना कंसोल ओपन करके देखूंगा तो यहाँ देखो मेरे दोनों परम्स आ रहे हैं और अब कोई एरर भी नहीं आ रहा। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे हम परम्स निकाल सकते हैं कि बिल्कुल बस यहाँ पे मेन चीज़ जो है इसके अंदर वो ये है कि आपको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा कि आप क्या क्या परम्स आप यूजिंग navigation लेके जा रहे हो, कि navigation के लिए आप कौन कौन सी चीज़ें लेके जा रहे हो। अगर कुछ नहीं लेके जा रहे हो तो आप यहाँ पे अनडिफाइंड करना पड़ेगा, बट सारी स्क्रीन्स को आपको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा इस रूट स्टैक परम लिस्ट के अंदर। और अगर आपने धोखे से यहाँ पे कोई परम्स डाल रखे हैं और अगर आप नहीं भेज रहे हो, जैसे अभी हम यहाँ देख रहे थे एरर आ रहा था, तो उस केस में भी आपको एरर मिलेगा। तो आप हमेशा जो परम्स अगर नहीं भेजना चाहते हो तो अनडिफाइंड दो, अदरवाइज परम्स को भेजना होगा। यहाँ निकालने के लिए आप तरीका सीधा सा है कि भाई रूट से निकाल सकते हो हुक का यूज करके, ठीक है। आगे मैं हुक और भी बताऊंगा, स्टेट वगैरह कैसे, बट ज़्यादा कोई फर्क नहीं है हुक्स के अंदर अगर आप typescript का यूज करते हो। बस थोड़ा सा टाइप वगैरह देना होता है, और वो भी किसके अंदर, स्टेट के अंदर एंड रेफ के अंदर। ओके, तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना, channel को subscribe कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में डे थ्री पे, तब तक के लिए बाय।